आप देख रहे हैं धर्म शिक्षा तदुपरांत अष्टमी दिथी आरंब हो जाएगी नक्षतर हस्त रहने वाला है दिन के एक बचकर सत्तागोन मेर तक तदुपरांत चित्रा नक्षतर आरंब हो जाएगा वरत्योहार में आज लोहरी है जो मुखेता पंजाब में मनाया जाता है साथ ही स्री रावाननद चारे जी का जेनतियाज है मित्रों अगर आपको आज का पंचाग और भी विश्टार से जानना हो एक-एक मुhnतों वहां जानना हो तो डिस्किप्शन में आज के पंचाग का लिंक दिया हूँ है वहाँ जाकर आप आज का पंचांग विश्तार प्रूवक जान सकते हैं एक-एक मोहरतों गया में जान सकते हैं आज के संपून रासी फल के वीडियो में हम जानने वाले कुल 12 रासियों का आज का रासी फल साथ हम जानेंगे आज का सुब समय, असुब समय, दिसासूल, सुब खाद्य, रासी उनुसार क्या खाद्य पतार्थ आपके लिए सुब रहेगा रासी उनुसार कौन सा रंग आपके लिए सुब रहेगा रासी उनुसार कौन सा लकी नमर आपके लिए रहने वाले तो वीडियो में हमारे साथ अंतर तक बने रहे ताकि आपको संपूर्ण रासी फल की जानकारी हो पाए रासी फल का वीडियो पसंद आई जानकारी अच्छी लगे तो इसे लाइक करें साथ ही कमेंट बॉक्स में जे मातादी जोव लिखें में तो आज का बारा रासी का रासी फल आपको बधाना आराम करूँ उससे पहले आए एक नजी डाले आज के ग्रहों की इस्तिती पर क्योंकि ग्रहों की इस्तिती पर ही पूरा का पूरा रासी फल निर्भर करता है आज राहू मेश रासी में मंगल विश रासी में चंदरमा कन्या रासी में केतु तुला रासी में सूर्य बुध्य दोनों एकसा धनु रासी में सुक्र सनी के साथ मकर रासी में गुरु मीन रासी में विराजीत है कन्या रासी में चंद्रमा आज रात लिके 2 बच कर 12 मिनट तक रहेंगे तदुर्पांद चंद्रमा का तुला रासी में प्रवेस हो जाएगा तो इनी सभी ग्रहों का मिलादला हाल आज के रासी फल में हम जानेंगे तो आईए बात करेंगे अब पहली रासी मेंस रासी की मेंस रासी में चंद्रमा छठे स्थान में विराजित है आज जिसके फ्लसरूप आज आपकी कारियों की अधिक्ता रहेगी कारी छेत्र में परिवर्तन का मन भी आपका हो सकता है आज आप अपनी वानी की मधूरता से बहुत सारे कारियों को लिपड़ा सकते हैं अगर आप अपनी वानी पे अंकुस नहीं लगाएंगे तो आपको बहुत साही लोगों के आकरोस का सामनाज करना पड़ सकता है सासन और सत्ता के लोगों से कुछ सहयोग आपको मिल सकता है आपके पडिवार की परतिष्ठा भी बढ़ेगी अगर कुछ नया कारी आरहम करना चाहते हैं तो उसमें कुछ समस्या उत्पन हो सकती है मन में किसी प्रकार की चिंताएं भी रह सकती है व्यापार और धन की बातकेट अगर कहीं आपके पैसे बकाया है तो वहां से पैसे वसूली की पूरी संभावना बन रही है पिछले कर्ज को आप चुका पाएंगे व्यापार में अगर लंबे समय से कुछ दिक्कत हैं चली आ रही है तो उसे खत्म करना भी अबातिय वस्यक हो गया है इससे वरना बहुत ज़्यादा हानी का सामना करना पड़ सकता है विद्यार्थी की बातकेट आज आपका मन पढ़ाई में लगेगा लेकिन सफलता प्राप्ट करने के लिए आपको और भी अदम मेहनद करने की ज़रुरत है विद्यार्थी की बातकेट जिन जातकों को जोरों का दर दिया गठिया से समस्या रहती है उन्हें थोड़े परिसानी का सामना भी करना पड़ सकता है आज आपको तनावपुन वाताब्रण में रहने की सला बिलकुल भी नहीं दी जा रही है प्रेम समन्द की बातकेट आज आपका पारिवारिक जीवन सुख में रहेगा जीवन साथी को समय दें उसे समझें इससे आपके प्रेम समन्द में नई उर्जा का संचार भी होता हुआ दिखेगा लेकिन प्रेम समन्दों में सोच समझ कर ही आगे बढ़ें किसी तीसरे व्यक्ति के वज़े से आपके प्रेम समन्द में धरारुत्पन ना होने दे आज के इन गेहूं से बनीवी चीये खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग ब्राउन कलर लकी नमर चार रहेगा बात करेंगे वरिषरासी की, वरिषरासी में चंदरमा पांचोंगे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप आज आपको कई परकार के प्रेशानियों से मुक्ति मिल सकती है कलात्मक कारियों में आपकी रुची बढ़ेगी आपके व्यक्तित में साकरात्मक बदलावा सकता है आज अपनी माता के साथ कुछ समय जोर बिठाएं और उनकी मन इस्तिती को समझें इससे आपको असी मन की सांती प्राप्त होगी यदि आप साधी सुधा हैं तो आपके सोसराल प्रक्षे से किसी के साथ वाद व्याद हो सकते हैं तो यहाँ पर आपको साब्धानी बरतनी चाहिए आज आप अपने बच्चों की परहाई को लेकर चिंतित रह सकते हैं इसके लिए आपको अपने बच्चों की परहाई में रूची समझनी होगी, बच्चों को उनके केरियर के परती प्रेरिद भी करें व्यापार और धन की बातकेत व्यापारियों के लिए आज के अच्छा रहने वाला है आपके आत्मिस्वास में वर्धी होगी जिसका फायदा आपको व्यापार में मिलेगा आज किसी जुरत्मन व्यक्ति को धन का धान जोरू करें नोकरी करने वाले जातकों के लिए आज के इन सामाने रहने वाला है नोकरी में परिवर्तन करने का मन आपका हो सकता है कुछ जातकों को सट्टे बाजी सा अदलाब भी हो सकता है विद्यार्थी की बातकेट विद्यार्थियों का मन आचेंचल रह सकता है अपने आपको सोसल मीडिया और मोगाइल फोन से थोड़ दूर रखें अब आपको अपने केरियर के परती सचेद भी हो जाना चाहिए स्वास्त की बातकेट आज आपको किसी प्रकार की चिंता रह सकती है मन असांद भी रहेगा जुआ तक पहले से विबार है उन्हें अपने स्वास्त का ज्याध्यान रखना चाहिए प्रेम समन्थ की बातकेट आज आप जीवन साथी को समय दे पाएंगे जीवन साथी पर किसी प्रकार का सक करने से पहले सच्चाई को जानने की कोसिस करें अगर आप लंबे समय से प्यार की जार की सोच रहें तो यह समय आपके लिए अच्छा सावित हो सकता है आज किन हरी सब्जियां खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग हरारंग लगी नमर छे रहने वाला है बात करेंगे मिथुन रासी की मिथुन रासी में चंद्रमा चोथे स्थान में विराजित हैं जिसके प्रसुब आज आप किसी पर भी अपनी बातें थोपने की कोशिस ना करें आपको यहां से नुक्सान हो सकता है आपके बच्चों के साथ अच्छे समन बना के रखने का प्रयास आपको करना चाहिए उनसे लड़ाई जर्गे की संभावना बन रही है सांती से अगर काम लेंगे तो आपके बहुत सारे कारी बन भी सकते हैं अपने लगण और आत्मिस्वास से आप अपने कारीयों को बहतर धंक से कर पाएंगे जो जातक मीडिया से जुरे हुए हैं उनके लिए आज के नच्छा रहने वाला है व्यापार और धंकी बातकरत आज आप अपने साहस और प्राक्रम के बल पर अपने कारे छेते में स्तिति को सुधार सकते हैं आपका आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा यस और किर्थी में विर्धी होगी आपके व्यापार में तेजी देखनी को मिलेगा अपने काम पर फोकस रहें से आपको फायदा होगा नोकरी करने वारे जातकों के अपने सीनिर अधिकारियों से आज मतभेद बढ़ सकते हैं तो यहाँ पर आपको साभने निश्ची दोर पर रखनी चाहिए अपने फिजूल घर्चों पर भी नियंतर रखना चाहिए विद्यार्थी की बातकेट आज विद्यार्थियों को सिक्षा के छेतर में सुब फलों की प्राप्ती होगी तो डटकर महनत करें सफलता इसी से मिलेगी स्वास्त की बात करें, जीन जात्कों को जोरों का दद रहता है, उन्हें आज परिसानी का सामना करना पड़ सकता है आज आपका Black pressure नूर्मल रहेगा, व्यायाम करें योग करें, अपको स्वास्त में फायता भी होगा प्रेम समन्त की बात करेंगे आज आपके जीवन साथी के साथ किसी दूसरे के वज़ा से मतभेद उत्पन हो सकते हैं तो कुछ भी ऐसा सोचने से पहले बातों को गहराई से जोर जाने आज किन मसूर की दाल खाएंगे तब के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंकेसर यारंग लकी नम्मर आठ रहने वाला हैं बात करेंगे करकरासि की करकरासिम चद्रमा तीसरे स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुब आज आज आपको आपके छोटे भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा आप किसी जोरत्वन ब्रक्ति की मदद जरूर करने से आपको भी जीवन में फायदा होगा अपने पिता या उच्चाधिकारियों का सहयोग आपको प्राप्त होगा सामाजी कारियों में रुची आपकी बनी रहेगी मन में नए-ने विचार आएंगे इन विचारों को सहेच कर अपने जीवन में आगे बरहें स्वादि्ष्ट भोजन का आणद उठा पाएंगे परिवार के साथ किसी धार्मिक यातरा पे जाने के या धार्मिक कारी करने के आउसर आपको प्राप्त हो सकते हैं आज किसी गलत फैमिंके कारण आपके और आपके प्रियेजनों के बीज लड़ाई जगरे भी हो सकते हैं तो यहाँ पर आपको साधानी ब्रतनी चाहिए व्यापार और धन की बातकत आज आपको आपके केरियर में सफलता की प्राप्ती होगी आज आप अपने विरुधियों पर विजय प्राप्त कर पाएंगे आर्थीक मामलों में आपको सफलता की प्राप्ती होगी परिवार में किसी व्यक्ती से आपको धनला भी हो सकता है जो आतक नोगरी करते हैं उनको आपिस में ऐसे लोगों से साधान रहना चाहिए जो उनके दोस्तों हैं लेकिन उनकी छबी विगारने की कोशिस करते रहते हैं। विद्यार्थी की बातकेत, विद्यार्थियों के लिए आजकेन मिरादुला रहने वाला है। पढ़ा ही सबका मन बठक सकता है, इसे में अपने लक्ष का ध्यान करेंगे, तो आपको फायदा होगा। स्वास्त की बातकेत, आज आपका स्वास्त अच्छा रहने वाला है, चुस्ती और फूर्ती का अनभव भी करेंगे, लेकिन आपको मौस्मी विवाणियों से सचेत रहना चाहिए। प्रेम समन्त की बातकेत, आज आप जीवन साथी के साथ समय बिताएं, इससे आपको और आपके जीवन साथी को दोनों का अच्छा महसूस होगा। आपके लिए फाइदे मन्सावित हो सकती है। आज अगर किसी की मदद करते हैं तो उसका फाइदा आपको भी कहना कहीं मिलेगा। आपके अपने बॉस के सामने खुद की पैर भी ना करें, इससे निगेटी प्रभाव पढ़ सकता है। विद्यार्थी की बातकेद पतियुक्ता परिष्छा की त्यारी करने वाली विद्यार्थी। अपनी दिर रिच्छा सकती से लक्ष को प्राप्त कर सकते तो अपनी पढ़ाई पर ध्यान दे। स्वास्त की बातकेद आज आपको मौसमी विवाणियों को लेकर सतरकतार रखनी चाहिए आपके सररीक और मानसिक बिमारी का जर आज आपका दुख हो सकता है। वियायाम करें, खुली हवा में टाहलें, आपके स्वास्त के लिए अच्छा रहेगा। प्रेम समंद की बातकेद अपनी बातें अपनी जीवन साथी पर थोपने से कलह की स्थिति उत्पन हो सकती है, अपने जीवन साथी को बराबर काधिकार दें, इससे आपके समंद मधूर बने रहेंगे। आज किन हरी सब्जियां खाएंगे तापके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुब रंग आसमानी रंग लकी नमर दो रहने वाला है। किसी धार में कारी को आप करेंगे, तो उसमें आपको सफलता भी मिलेगी। आपको अपने सहकर्मियों का सहयोग प्राप्त होगा, लेकिन ध्यान रहे, वो आपके काम का केडिट भी लेने का प्रियास करेंगे। कर्ज लेने साथ बिलकुल आपको बचना चाहिए। विद्यार्थी की बातकर आज आपका मन पढ़ाई में लगेगा, आप जिस लक्ष की प्राप्ति चाहते हैं, उसके लिए अच्छी योजना बना कर करी महनत करें सफलता मिलेगी आपको। स्वास्थ की बातकर आज आपको अपने स्वास्थ के परती सचेत रहना चाहिए, जिन जातकों को हाई या लोग ब्रेशर की सिकायत रहती है, वह आज अच्छा महसूस करेंगे। प्रेम समन्द की बातकर आज आपके जीवन साथी के साथ आपकी नोग जोग भी हो सकती है, बाद में सब कुछ ठीक भी हो जाएगा। आपके मकान मालिक के साथ समन्द भी गर सकते हैं, तो यहाँ पे साब्धानी बढ़ते हैं, आज आपको संतान के तरफ से खुसी हो सकती है, परिवार में साकारात्मा ग्वातावरन इसकान बनेगा, किसी पुरानी समस्या का अंत भी हो सकता है, आज आपके आत्मी स्वास मे कमी आ सकती है, साथ ही अपने वानी पे नियंतन रखें क्योंकि आज आपके लराई जहरे की योग भी बन रहे हैं, आपको आपके सिनियर किसी काम को लेकर अज उकसा आ सकते हैं, धैरी से काम ले यह एक सोची समझी साजिस आपके खिलाब हो सकती है, व्यापार और धनकी ब बनाएंगे उस पर अमल भी करेंगे, तो आप अपने हानी को लाब में बदल सकते हैं, विद्यार्थी की बातकर विद्यार्थियों का मन चंचल रहेगा, पढ़ाई के लावा अन्यचीयों में समय बरबाद ना करें, अपने पढ़ाई पढ़ी ध्यान लगावें, सिक्छा प्रेम समंधों के लिए आज के लिए अच्छा रहने वाला है, जीवन साथी को समय दें और उनकी भावनाव की कदर भी करें, इससे आपके प्रेम समंधों में मिठास उत्पन होगी, प्यार के जार करने के लिए आज के लिए अच्छा रहने वाला है, आज के दूद या द पीते दिनों में किया है उसका फल आपको मिलेगा जिसके कारण आपके आत्मी स्वास में विर्धी होगी आज आप कोई भी नया कारी करने के लिए प्रेद भी रहेंगे इस नए कारी में आपको सफलता भी मिलेगी नए लोगों से मिलना दोस्ती होना संभव है आपको आज कारी विगर भी सकते हैं बात करेंगे व्यापार और धनकी तो आज आप अपने बात करने की छमता और काम करने की छमता से अपने व्यापार में विर्धी कर पाएंगे आपकी आय में बढ़ोतरी होगी जो आतक नोकरी कर रहें उनके सीनियर अधिकारी उनसे परसंद अगर कोई बहुत जोरत्मन ब्रक्ति ना हो तो से पैसे उधार ना दे ऐसे पैसे आपके डूब सकते हैं विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज किन अच्छा रहने वाला है प्रेम समन्त की बात करें चोटी-चोटी बातों को लेकर आप अपने जीवन साथी से आज उलज सकते हैं एक दूसरे से वाद व्याद की स्थेति उत्पन हो सकती है लेकिन यह सब होने के बाब जूद आपके रिष्टे मधूर बने रहेंगे जीवन साथी या प्रेमी प्रेमी का के साथ समय बिताए इससे आपके प्रेम समन्त अच्छे बने रहेंगे आज किन चांदी के बरतन में खीर खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग हरारंग लगी नमबर रहने वाला तीन बात करेंगे धनुरासी की धनुरासी मचंदरमा दस्वे स्थान में विराजित हैं जिसके फ्लसुप आज आपके कारे छेतर में आपको सम्मान की प्राप्ति होगी आप जो भी काम करते हैं उसमें आपको प्रोथ सहान मिल सकता है आपके प्रतिदंदियों को परास्त करने में आपको सफलता की प्राप्ति होगी अपने घर के कारियों में आज आप वेस्ट भी रह सकते हैं भगवान के प्रति आपकी आस्था बरहेगी लेकिन संतान के तरप से थोड़ी चिंता आपको रह सकती है तो अपने संतान का ध्यान रखें, आज घर में कलह का माहूल भी बन सकता है आज आप आत्मिस्वास से भरपूर रहेंगे परन्तु पिता के स्वास्ते से, तो अचिंतित भी रह सकते हैं व्यापार उधन की बात करत आज आप में आत्मिस्वात भरपूर हने के कारण आप मानसिक तोर पर मजबूत नजर आएंगे जिसका फाइदा आपको भी व्यापार में मिलेगा जो अतक नोकरी कर रहें उन्हें अपने सहगर्मियों से चुनोती मिल सकती है आज आपके खर्चे भी बढ़ सकते हैं तो अपने फिजूल खर्चों पे नियंतन जोड़ रखें विद्यार्थी की बात करत आज आज आपके मित्र आपका ध्यान पढ़ाई से भटका सकते हैं का व्यायाम करना आपके लिए अती उत्तम रहेगा प्रेम समंध के लिए आज के न अच्छा रहने वाला है जीवन साथी के साथ आज आप समय बिता पाएंगे साथी आप यह भी जान पाएंगे कि आपका पार्टनर आपसे कितना प्यार करता है आज के न उड़त की डाल रख पाएंगे जिसके फलसरूप आपके चाहने वालों की संख्या में विवर्दी भी होगी। अगर आप रादनीती से जुरूए हुएं तो उसका भरपूर लाब भी आपको मिलेगा। आपके संतान का सहयोग आपको प्राप्त होगा। कोई पुराना फसा हुआ रुका हुआ काम आपका पूरा हो सकता है। सरकारी कारियोस आपको लाब मिलेगा। आज आपको आपके मित्रों का सहयोग भी प्राप्त होगा। आज आप मानसिक सांती का अनभव करेंगे। कुछ जातक किसी अग्यात भई से परेशान भी रह सकते हैं। व्यापार उधन की बात के चाहे व्यापार करते हो जॉब करते हो। आपके अधिनस्त करमचारियों का सहयोग आपको प्राप्त होगा। किसी करीबी मित्र या सगे समंधियों की मदद से आपके व्यापार में लाभ होगा। आज आपको आपके व्यापारी जो परतीजनती हैं वो व्यापार में नुक्सान पहुचाने की कोशिस कर सकते हैं। लेकिन व्यापार में आपकी स्थिति फिर भी अच्छी बनी रहेग विद्यार्थी की बातकत विद्यार्थियों के लिए आज के अच्छा रहने वाला है जो विद्यार्थी प्रत्योंकिता पड़िछा के त्यारी कर रहे हैं उन्हें भी सफलता मिल सकती है स्वास्त की बातकत आज आपका स्वास्त अच्छा रहने वाला है मानसिक सांति का अन्भव भी करेंगे प्रेम समंध की बातकत प्रेम समंधों की को सुद्रीड बनाने के लिए आज अपने जीवन साथी के साथ समय बिताएं अपने आपको उचा और अपने जीवन साथी को नीचा दिखाने की कोशिश तो बिल्कुल भी ना करें इससे वादवियात की स्थितित्वपन हो सकती है जिन और विवाही जातकों को साथी की तला से उनकी खोज पूरी हो सकती है आज कें दूद या दूद से बनी वी चिये खाएंगे तब के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग खाकी किलर लकी नमर छे रहने वाला है बात करेंगे कुमरासी की कुमरासीम चंदरमा आठवे स्थान में विराजित है जिसके प्रसुब आज आपको परिवाजनों का साथ मिलेगा खास करके बड़े भाईवायनों से माता पिता से भी कुछ आर्थिक सहीयोग आपको मिल सकता है आपके परिवार में सुकसांति का माहौल बना रहेगा जिससे आपके घर में सकारत्मकता भी बनी रहेगी लेकिन आज आपके लराई शेकर के योगबन है तो आपको सबसे अच्छे समन्द बना के रखने होंगे खास करके सगे समन्दियों से परोशियों से किनी किनी जातकों को कोई अच्छा दोस्त भी मिल सकता है लेकिन किसी नए पर भुरसा करने से पहले उसे जांच जोड ले आज आपके जिद्दी रविये की वज़े से आपको कुछ नुकसान हो सकता है तो कल्पनाओं के पीछे ना दो रहें सोच समझ कर ही काम लें अपने पिता और धर्मगु की सला से किसी कारी को करेंगे तो उसमें आपको सफलता प्राप्त होगी व्यापार और धन की बात के आज आज आपको व्यापार में करी चुनूतियों का सामना करना पड़ सकता है इस चुनूति से घबराएं नहीं बलकि इसका साम्मा डटकर करें इससे आपको पैसे भी उधार लेने से किसी से बचना चाहिए आज कर लिए पैसे आप जल्दी से चुका नहीं पाएंगे जो अतक नोकरी कर रहे हैं उनके सहकर्मियों के साथ उनके समद भी एकर सकते हैं आज आपके सहकर्मिय आपके बड़े प्रतितन दीवी साबित हो सकते हैं इससे बचने के लिए अपने सीनियर के सामने अपने आपको अच्छे से परजेंट करें आज आपके खर्चों में विर्दी भी होगी विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज किन सामाने रहने वाला है अपने समय को बरबाद करने से बचें समय का एक एक पल महतपूर्ण है उस पल का लाब जो उठावें अभी अपना ध्यान सिर्फ हो सिर्फ अपने पढ़ाई पढ़ी लगावें स्वास्त की बात करें आज आपका स्वास्त अच्छा रहने वाला है लेकिन अपने स्वास्त का ध्यान रखना चाहिए आपको तले भुने और मसायदार खानों से दूर रहना चाहिए प्रेम समन्द की बात का जीवन साथी से हलकी नोगजों के बाद अच्छे समन्द भी बनेंगे आपको कोई पार्टनर भी आज मिल सकता है लेकिन पार्टनर का चुनाओ करने में आपको साब्धानी बरतनी चाहिए प्यार के जहार करने से बचना चाहिए आज किन गूर खाएंगे तापके लिए सुब रहएगा आपके लिए आज का सुबरंगारारांग लगी नमर तीन रहने वाला है बात करनेंगे मी नासी की मी नासी मचदरमा साथमें स्थान में विराजित है जिसके प्रसुब आज आप अपनी बातों को समाज में मजबूती के साथ रख पाएंगे आपके बच्चों के साथ आपका समय अच्छा भी देगा कई माईनों में आज का दिन आपके लिए चुनोतियों से भार रह सकता है आज अगर आपको जीवन का कोई भी बरा फैसला लेना हो तो किसी अनभवी लोग की सलाह जोड़ ले आपके मन में आज कोई नकारतमक विचार आ सकते हैं जिससे आपका कारे भी प्रभावित हो सकता है आज आपकी बोली कई बातों को आपके प्रतिदंदियों दोरा तोर मरोर कभी पेस किया जा सकता है तो कुछ भी ऐसा बोलने से पहले साबधानी जरूर बढ़ते हैं किनी-किनी जातकों के उनके पिता के साथ समद्ध भी गर सकते हैं आपके साबधानी आपको बढ़तनी चाहिए आज अगर घर से अपने बड़े कासी रवाद लेकर किसी काम के लिए निकलेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी ओफिस या व्यापार में आपके सहकर्मियों के साथ आपका दिन अच्छा बीदेगा व्यापार औधन की बातकर व्यापार के दिश्टी से आज किन आपको अच्छा रहने वाले है जो आतक व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में लाव होगा समान व्यापारियों के बीच आपकी परतिष्ठा भी बढ़ेगी आवे सकता होने पर आपको आपके भाई बहनों से आर्थिक मदद भी मिल सकती है नोकरी करने वाले जातकों के लिए आज किन अच्छा रहने वाल है ओफिस में सहकरी में और सीनियर की बीच आपका मान समान बढ़ेगा विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों को आपको लक्ष की प्राप्ति के लिए ज्यादा महनत करने की आवे सकता है ज्यादा महनत करेंगे तो ही आपको सफलता की प्राप्ति होगी तो महनत में किसी प्रकार के कोई कमी बिल्कुल ना रखें स्वास्थ की बात का, स्वास्थ के दिष्टी से कुल मिला के आपके लिए अच्छा दीन आप रहने वाला है किनी-किनी जातकों को किसी प्रकार की चिंता भी रह सकती है प्रेम समंथ की बात के तर विवाहित जातकों को अजीवन साथी का सहयोग प्राप्थ होगा जुआ तक औविवाहित है उन्हें कोई नया पार्टनर भी मिल सकता है आज के इन तामबे के बरतन में पानी पिएंगे तब के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग सुनारारंग लगी नमर साथ रहने वाला है तो मित्रों ये तो थाज के 12 रासी का रासी फल अब जाल लेते हैं आज का सुब समय आज का सुब समय यानि की गुलिक काल रहने वाल है सुबा के 7 बचकर 15 मिर्ट से लेकर सुबा के 8 बचकर 34 मिर्ट तक इस समय में कोई भी नया कारी आरम करेंगे तो उसमें आपको सफलताहत लगेगी आज का असुब समय यानि की राहुकाल रहने वाला है दिन के 9 बच कर 22 मिनट से लेकर दिन के 11 बच कर 11 मिनट तक इस समय में कोई भी नया कारी आरम करेंगे तो उसमें आपको और सफलताहत लग सकती है दिसासूल पूरुदिसा में रहने वाला है पूरुदिसा में किसी भी खास प्रियोजन से यातर आरम ना करें यहाँ पर आपको नुक्सान हो सकता है सुब खाद्याज का अधरक रहने वाल है अधरक का छोड़ टुक्रा भी खाकर यातर आरम करेंगे किसी नए कारी को करेंगे उसमें आपको सफलताहत लगेगी तो मितनों यह तो था आज का संपून रासी फल कल के संपून रासी फल के लिए जुरे रहे हैं धर्मसिक्चा के साथ और देखते रही है धर्मसिक्चा जे मातादी